हेलो फ्रेंड्स, ये देखिए शाम का टाइम है तो थोड़ी सी हमारे घर मूंगफली आई थी और ये कच्ची मूंगफली है और गर्मियों का टाइम आ चुका है तो इनको कौन खाएगा? तो मैंने सोचा इनका कुछ इस्तेमाल किया जाए तो मैंने सब सारी मूंगफलियों को अच्छे से छीन के रख लिया है और इनका मैं बाद में कुछ बनाऊँगी। और ये देखिए बच्चे साथ में छिलवा रहे हैं, काम करवा रहे हैं, इससे क्या है जल्दी काम हो जाता है। और ये देखिए सारी मूंगफलियों को अच्छे से छीन के रख लिया है। मैं इन अब इनको रख दूँगी एक डिब्बे में, इससे क्या है जब भी हमको चाहिए तो इस्तेमाल कर सकते हो। ये मैं बनाने जा रही हूँ Bhel, तो मैंने ले लिया है प्याज, हरी मिर्ची और टमाटर, इन सबको अच्छे से काट लिया है और साथ में डाल दिया है अचार का तेल, आम वाले अचार का दो चम्मच। इससे क्या है टेस्ट हमारा अच्छा आता है। और थोड़ा सा मैंने डाल दिया है नींबू और अब डाल दूँगी नमक और इसके अलावा मैंने कुछ भी नहीं डाला। अगर आप चाहो तो थोड़ा सा और पनीर वगैरह भी काट के डाल सकते हो, पर मैं नहीं डालूँगी, मैं तो बस थोड़ा सा ही यूज़ करूँगी, यही बना रही हूँ हल्का सा। और साथ में डाल दूँगी दो चम्मच पानी, ज़्यादा नहीं डालूँगी, इससे क्या हमारी जो वो वो होती है ना Bhel, इससे क्या है टेस्ट वो कुरकुरी और सॉफ्ट दोनों हो जाती है। और मैं इसको अच्छे से चला लूँगी, इससे नहीं हो रहा है तो मैं एक ले लूँगी ढक्कन, इसे साथ में रख के मैं दोनों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी, क्योंकि इसी तरह से अगर आपके पास डब्बा हो तो आप डब्बे का भी यूज़ कर सकते हो। ऊपर से डाल दिया है मैंने थोड़ी सी सेब की नमकीन, और आज मेरा गला थोड़ा सा ख़राब है तो आप स्किप कर दीजिए। और साथ में मैं बना रही हूँ froot chat, तो मैंने थोड़ी सी फ्रूट ले लिए और इन फ्रूटों का नाम बताइए आप, मुझे बस दो तीन फ्रूट का नाम पता है। ये है अंगूर, वो है संतरा और ये है थोड़ा सा सेब कटा हुआ और उसके बाद है थोड़ा सा केला। इन सबको अच्छे से काट लूँगी पहले इनको धोने के बाद। और ये देखिए थोड़े से अंगूर इसमें ख़राब है ना, उन सबको मैं अच्छे से हटा दूँगी साफ़ करने के लिए। और ये देखिए मैंने पानी रख लिया है धोने के लिए और ये मैं संतरा को छील रही हूँ। और ये फल रखा है उसका आप नाम बताइएगा कौन सा फ्रूट है ये। और ये देखिए संतरा को मैं अच्छे से छील लूँगी और मैं इसको काटूँगी नहीं, मैं बस इस तरह से टुकड़े करके निकाल दूँगी। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और ये देखिए मैंने अंगूर के लिए पानी लेने चली गई, पानी क्योंकि अंगूरों को हमेशा धो के ही यूज कीजिए। थोड़े से वो ख़राब हो चुके हैं तो मैंने इनको अलग से निकाल दिया है और अच्छे की froot chat बनाई है। साथ में Bhel और froot chat दोनों, शाम का टाइम था तो थोड़ा सा नाश्ता चटपटा खा लीजिए। इससे क्या भूख थोड़ी थोड़ी सी लगती है, वो नहीं लगती।
और ये देखिए मैंने अंगूरों को अच्छे से धो लिया है और जो ख़राब हुए अंगूर थे ना वो मैंने अलग से निकाल के रख दिए। और आप ख़राब अंगूरों का इस्तेमाल बिल्कुल मत कीजिए। और देखिए साथ में मैंने ये सेब रखा है ना आधा सा, इसको भी मैं अच्छे से कट कर लूँगी। और छोटे छोटे टुकड़ों पे ही काटना, क्योंकि इससे क्या हमारा सेब अच्छे से हमारी चाट रेडी हो जाती है। आप ज़्यादा अगर काटोगे बड़े टुकड़े में तो खाने में अच्छी नहीं लगती। और ये देखिए फिर मैं एक केला है, बस के एक केले का ही यूज़ करूँगी। अगर आप ज़्यादा बना रहे हो तो ज़्यादा केले का भी यूज़ कर सकते हो। तो ये देखिए मैंने एक केले को भी अच्छे से काट लिया है। और ये देखिए ये कौन सा फ्रूट है आप और ये देखिए साथ में इस फ्रूट को भी मैं अच्छे से छील लूँगी। आप कमेंट में बताइए ये कौन सा फल है। और ये देखिए इसको भी मैं अच्छे से टुकड़ों में काट के बढ़िया froot chat बनाऊँगी। और सभी फलों को काट के अच्छे से रेडी कर लूँगी। और थोड़ा गला मेरा ख़राब है तो आप प्लीज़ गले पर ध्यान मत दीजिए। शादी वगैरह में तो ऐसा हो जाता है खाने पीने से गला वगैरह। और इस फ्रूट को भी बताइए ये कौन सा फ्रूट है, पर मैं मैं नहीं जानती। तो मैं बस इन सबको अच्छे से काट लूँगी क्योंकि मुझे तो froot chat बनानी है तो फ्रूट का ही काम है तो सब फ्रूट को अच्छे से काट के डाल लूँगी। और आप बताइए कमेंट बॉक्स में आप कैसे froot chat बनाते हो और किस किस को froot chat चाट अच्छी लगती है और कौन से शहर से हो और कौन सी जगह से आप वीडियो देख रहे हो, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दीजिए। और ये देखिए मैंने अच्छे से ये फ्रूट चा froot chat सारी काट ली, बस यही फल बचा है तो मैं इसको अच्छे से छील लूँ क्योंकि पता नहीं ये कैसे छिलेगा, मुझे समझ ही नहीं आ रहा था। फिर मैंने इसको उल्टा सीधा छील के काट ही दिया। और ये देखिए इसमें से कितना सारा जूस निकला है। और मैं इसको भी अच्छे से टुकड़ों में काट लूँगी। इसको मैं संतरा की तरह नहीं काटूँगी, इसको मैं चक्कू की तरह छोटे छोटे टुकड़ों में काट लूँगी। लेकिन ये फ्रूट मैंने वीडियो बनाते समय चखा था, लेकिन ये फ्रूट संतरा से बहुत ज़्यादा मीठा होता है। होता उसी तरह है, लेकिन उसमें और इसमें बहुत ज़्यादा फ़र्क है। और ये देखिए सारे छिलके मैंने अलग कर लिए और froot chat मेरी कट के तैयार है। मैं इसमें कुछ नहीं डालूँगी, बस ब्लैक नमक डालूँगी, काला वाला। इससे क्या थोड़ा सा हमारा टेस्ट अच्छा आ जाता है। अगर आप चाहो तो इसमें और भी कुछ डाल सकते हो, जैसे स्वीट कॉर्न है, चना है, पनीर वगैरह ये सब भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसमें कुछ भी नहीं डालूँगी, बस वाइट नमक और ब्लैक नमक का ही यूज़ करूँगी, क्योंकि मैं अपने लिए नहीं बना रही हूँ, बच्चों के लिए बना रही हूँ, तो इसमें ज़्यादा कुछ भी नहीं डालूँगी। अगर आप चाहो तो बहुत कुछ डाल सकते हो, इससे क्या है froot chat में और ज़्यादा टेस्ट आ जाता है। और आप मेरे कहने पर एक बार इस फ्रूट froot chat को बनाइए ज़रूर। और फिर से बोल रही हूँ, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना भूलिए मत। और लाइक तो कर ही दीजिए, अगर अच्छी ना लगे तो आप डिसलाइक भी कर सकते हो। ये देखिए मेरी froot chat बन के रेडी हो चुकी है। Okay, bye bye.